नमस्कार दोस्तों, Abhishek Tiwary हमारे साथ हैं, लेकिन आज हम बिहार पे चर्चा नहीं कर रहे हैं। आज चर्चा का विषय है कर्नाटक। अभिषेक कर्नाटक घूमकर भी आ चुके हैं, इन्होंने अपना सर्वे भी किया है, जयपुर डायलॉग के साथ इन्होंने सर्वे किया था एक कंबाइंड, उसके कुछ लोगों ने रिजल्ट्स जरूर देखे भी होंगे। और हमारी कोशिश रहेगी कि हम उन रिजल्ट्स पर डिस्कस करने के अलावा जो अभी पिछले दो तीन दिनों में राजनीतिक घटनाक्रम वहां पे चला है, बयानबाजी हुई है, हॉट टॉक्स बढ़ी हैं, उस पर भी अभिषेक से हम उनकी राय लेंगे। अभिषेक जी देखिए, अभी मेरे पास जो दो तीन सर्वे आए हैं उनमें तो ये बताया गया है कि जैसे कि न्यूज 18 का कल आया है, उसने बताया है कि BJP को 105 सीटें, Congress को 87 और जेडीएस को 32। एक जेड न्यूज कोई है, मुझे पता नहीं क्या है, ये आज टाइम्स ऑफ इंडिया ने उसका छापा है और इसमें बताया है कि BJP को 103 से 115, Congress को 79 टू 91, जेडीएस को 26 टू 36 और सी वोटर का बिल्कुल इनसे उलट, उसने Congress को 107 से 119 सीटें दी हैं, BJP को 74 से 86 के बीच में सीटें सी वोटर ने दी हैं। तो ये तीन सर्वे पिछले कुछ दिनों में सामने आए हैं। और वैसे मेरे जो चैनल के नियमित दर्शक हैं वो सब जानते होंगे कि मैं ओपिनियन पोल्स पर ज्यादा बिलीव नहीं करता हूं और मेरा मानना है कि ये जो साबुन तेल बेचने वाली कंपनियां हैं उनका शुरू किया हुआ एक सगल है जिसे उन्होंने बाद में उसका पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। लेकिन फिर भी मोटा मोटा एक अनुमान इनसे बनता है कि रुझान क्या है। लेकिन ये तीन सर्वे देखने के बाद तो रुझान कुछ भी नजर नहीं आ रहा। आप क्या कहते हैं अभिषेक जी इस बारे में?
सबसे पहले तो सर आपके सभी दर्शकों को जय श्री राम, प्रणाम। आ, सर आपने उस मेरे ट्वीट को भी रीट्वीट किया था जब योया ने उस ट्वीट को कहा था कि देखिए सी वोटर कह रहा है कि Congress हार रही है, BJP जीत रही है, तो मैंने भी एक उसके बदले में एक दिया था। इसके अलावा जो मेरे चैनल पे है, हमने BJP को थोड़ा कॉन्शियस हम थे क्योंकि साउथ में पहली बार मैं सर्वे कर रहा हूँ, मैं बहुत यंग हूँ, अभी सीख ही रहा हूँ बहुत चीजें, तो हमने 95 टू 101 सीटें BJP को दी थी, 95 टू 101।
हम्म। हम्म।
Congress जो है वो 85 टू 91 हमने रखा था, 93, और जेडीएस हमने 20 टू 25 रखा।
हम्म।
सर समझने की बात है, इस पूरे सर्वे में जो भी चल रहा है, सी वोटर के बारे में पहले बात कर लेता हूं।
हम्म। हम्म।
उनके सर्वे के हिसाब से अगर BJP को 85 या 88 सीट मिल रही है 79 से, तो उनका पिछला सर्वे देखना चाहिए। उनके सबसे पहले सर्वे में BJP को 65 टू 75 सीट्स ही आ रही थी।
अभी उन्होंने मैक्सिमम 86 दिए हैं।
दूसरे
हम्म।
हम्म, अभी उन्होंने चेंज किया और अब 86 पे पहुंच गया।
हम्म।
ये तब हुआ है जब ये जहर, ज-, जहरीला सांप वाला सब बयान आ गया है, लेकिन ये भी अपडेटेड नहीं है।
अच्छा।
दूसरा, उनके पोल में समस्या क्या है, Congress तब तक फुल मेजोरिटी में नहीं आ सकती जब तक मैसूर कर्नाटका की जो 57 सीट्स हैं उसमें Congress का स्ट्राइक रेट कम से कम यहाँ पे 30 सीट हो, क्योंकि वो एक एरिया है जिसको लेकर के, अ, कर्नाटका के लोग सोचते हैं कि यहाँ पे BJP, अ, कम है, थोड़ी सी कंपैरेटिवली कमजोर नजर आती है। और वो सही बात है। अगर हम 2008 के परिसीमन के बाद, 2008 में एक परिसीमन हुआ, उसके बाद 2008, 2013 और 2018 के Election को देखें तो 70 ऐसी असेंबली सीट्स हैं जहां पे BJP कभी जीती ही नहीं।
हम्म।
यानी उन 70 सीट्स को माइनस कर दे तो BJP एक सौ चौवन पचपन सीट पे ही फाइट करके जो भी 120 सीट पे अभी खड़ी है या फिर आप कह लें 104 आ जाए, 110 आ जाए, जो भी है, ये मोटा मोटी लोग मान के चलते हैं।
हम्म।
गलती कहां हो रही है?
हम्म।
अगर आप बैंगलोर पे लैंड करते हैं और अगर आप मैसूर की तरफ निकल गए तो शुरू के जब आप 50-60 सीट घूमेंगे असेंबली Election, तो वहां पे जैसे मंड्या हो गया, हसन हो गया, मैसूर हो गया, टुमकुरु हो गया, तो यहाँ पे जब आप जाएंगे तो सिर्फ आपको क्या सुनाई पड़ेगा ही को JDS Congress, JDS Congress, JDS Congress. ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है। लेकिन जैसे आप टुमकुरु से आगे बढ़ेंगे, चित्रदुर्गा जाएंगे, दावनगेरे जाएंगे, शिमोगा जाएंगे, धारवाड़ जाएंगे, तब आपको पता चलेगा कि नहीं, यहाँ तो सिर्फ BJP है, BJP है, BJP है। और आप आगे चले जाइए तो ये सारी चीजें हैं। जैसे जैसे आप उत्तर कन्नड़ा में जाएंगे, कोस्टल एरिया में जाएंगे, बेंगलुरु में जाएंगे, तो आपको पता चलेगा नहीं यहाँ पे BJP है। कर्नाटक को हम चार रीजन में बांटते हैं, चित्तूर, अ, चित्तूर Karnataka, अ, कोस्टल एरिया, मैसूर, और दूसरा जो है आप उत्तर दक्षिण कर्नाटक साथ में कह लीजिए या फिर सेंट्रल कर्नाटक कह लीजिए, जैसे भी आप नाम देना चाहते हैं। सेंटर में उत्तर, अ, सेंटर कर्नाटक और कोस्टल कर्नाटक और आप कह लें मुंबई कर्नाटक, इसमें BJP बहुत स्ट्रांग है और अभी भी ये स्ट्रांग है। कोई एंटी इनकम्बेंसी वगैरह, अ, से कुछ खास, अ, जो वोटर है BJP का कोर वोटर, वो डिस्ट्रैक्ट नहीं हुआ है।
इस पूरे Election में जब हम कवरेज करने जाते हैं तो हमको एक बात और समझना पड़ेगा। जब 2013 में सिद्धरमैया की सरकार बनी थी, उस वक्त BJP के जो सबसे बड़े कर्नाटक के एसेट हैं बी एस येदियुरप्पा जी, उन्होंने एक नई पार्टी बना ली थी। उस नई पार्टी ने हर सर लगभग 9% वोट शेयर BJP का झटक लिया था। अगर उस सिर्फ 9% को अगली बार जैसे ही ऐड हुआ 2018 में, तो BJP वापस 104 पे पहुंची। तो एंटी इनकम्बेंसी करप्शन ये मुद्दे होते हैं, लेकिन इसके अलावे एक मुद्दा होता है लॉन्ग टर्म में विजन। और कर्नाटक के लोगों के साथ ऐसा है कि अगर आप इसी मंड्या रीजन में जहां की सुमालता लोकसभा सांसद हैं, जो कि निर्दलीय थी और उन्होंने वोट सपोर्ट किया बाद में BJP को, BJP बड़ी होपफुल है उस रीजन में अच्छा करने का, ओल्ड मैसूर रीजन में।
हम्म।
देखिए एक बात जरूर मैंने देखा है कि ओल्ड मैसूर रीजन में सीटें कितनी बढ़ेंगी वो तो बाद की बात है, लेकिन वोट शेयर BJP का पक्का बढ़ गया। अब कमाल देखिए, ये क्यों कंफ्यूजन बार बार क्रिएट होता है। 2018 में अगर हम देखेंगे तो Congress का वोट शेयर 38%, लेकिन Congress सीटें कितनी जीती BJP से काफी काफी कम। BJP का वोट शेयर 36%, क्योंकि BJP का वोट स्प्रेड नहीं है। आप कोलार में जाएंगे तो कोई नाम लेवा नहीं मिलेगा, वहां पे डी के शिव कुमार डी के शिव कुमार सुनते आएंगे। उसी तरह आप चिकबेल्लापुर चले जाइए तो वहां वहां पे भी BJP का कुछ खास नहीं है, लेकिन Congress स्प्रेड है। BJP जहां पे है विनिंग पोजीशन पे। इस बार BJP हमारी टीम को देखा कि वो 155 के जगह 165 असेंबली सीट्स पे बहुत जबरदस्त फाइट कर रही, यानी 10 सीट्स का इंक्रीमेंट है। चलिए इसमें से कुछ इधर उधर माइनस भी हो जाता है तब भी, इसीलिए हमने बड़ा कॉन्शियस, चूंकि हमारा साउथ का पहला पोल था, कॉन्शियस होकर के 95 टू 101 दिया है। एक और चीज आपके दर्शक, चूंकि मैं मानता हूं 30% तो अभिषेक तिवारी शो को रेगुलर फॉलो करते होंगे, तो उसमें अगर हमारी ग्राउंड रिपोर्टिंग देखेंगे तो चाहे वो जेडीएस का वोटर रहा हो या Congress का वोटर रहा हो, उसमें से 10 में से 5 वोटर ने यह कहा कि वो लोकसभा में BJP को वोट करेंगे, नरेंद्र मोदी को वोट करेंगे। Narendra Modi is a very big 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 factor.
तो पिछली बार का भी नतीजा है 18 का और 19 का लोकसभा देख सकते हैं, वो 28 में से 25 सीटें जीती हुई है।
और जब नर...
वो तो रहता ही है, वो तो चीजें चेंज होती ही है। हम्म।
नहीं सर, लेकिन हर्ष सर जो आपने एक बात इंपॉर्टेंट बोली थी ना सर, कि एक बयान के बाद देखिए उस स्टेट के लोगों को ये ओछापन पसंद नहीं कि आप डायरेक्टली पीएम को गाली दें। और मैंने अपने ही चैनल पे I think डेढ़ महीने पहले एक बात कही थी कि मुझे पूरा विश्वास है कि जैसे ही Congress और BJP की रैलियां शेड्यूल होंगी, Congress के कुछ लीडर जैसे पहले थे बेनी प्रसाद वर्मा हो गए, सलमान खुर्शीद हो गए, इमरान मसूद, दिग्विजय सिंह, ऐसे लोग Congress में हर स्टेट में पाए जाते हैं। वो नरेंद्र मोदी पे इंडिविजुअल बिलो द बेल्ट जाकर के अटैक करेंगे और फिर पूरा Election जो है वो एंटी इनकम्बेंसी नंदिनी अमूल हट करके नरेंद्र मोदी की पिच पे हो जाएगा और नरेंद्र मोदी अपने पिच पे, मैं मानता हूँ कि टेस्ट क्रिकेट के वो सर वीरेंद्र सहवाग।
और वैसे भी वैसे भी नरेंद्र मोदी ने तो आजकल वो लाइन पकड़ी हुई है कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी। अगर लोग भूल भी जाते हैं तो वो बार बार याद दिला देते हैं लोगों को, ये Congress वाले कहते हैं मोदी तेरी कब्र खुदेगी।
तीन फैक्टर है सर, तीन फैक्टर समझना पड़ेगा। देखिए नरेंद्र मोदी जी को मैं कहता हूँ कि वो टेस्ट क्रिकेट के वीरेंद्र सहवाग है, क्यों? वो एक ऑर्थोडॉक्स क्रिकेट होता था जहाँ पे ऑस्ट्रेलिया छह सात स्लिप फील्डर के साथ स्लिप पॉइंट गली में खड़ा करती थी और वीरेंद्र सहवाग के लिए वो फील्ड काम नहीं करती थी क्योंकि वो अलग तरह की क्रिकेट खेलते थे। तो मोदी जी अलग तरह की पॉलिटिक्स करते हैं। आप बिलो द बेल्ट जाएँगे, लोगों को लगेगा कि मोदी बैकफुट पे आ गया, नहीं, मोदी उसी गाली को अपने पिच पे इस्तेमाल करेगा और अपने लिए जो सिंपैथी फिर क्रिएट है वो सिंपैथी तो आपके अंदर है। आप नाराज विधायक से थे, तो BJP ने दो महत्वपूर्ण काम किए, 52 न्यू फेसेस को टिकट दिया, यानी जो विधायक के प्रति एंटी इनकम्बेंसी उसको कट किया। दूसरा, अब नरेंद्र मोदी लगातार बोलेंगे कि देखो हमारे वाले जो खराब विधायक थे उनको Congress ने टिकट भी दे दिया, जैसे जगदीश शेट्टार। मुझे लगता है कि जगदीश शेट्टार के मामले में जल्दीबाजी BJP ने भी की है, लेकिन उससे बड़ी जल्दीबाजी Congress ने उनको लेकर के टिकट दिया और तो और पूरे लिंगायत कम्युनिटी को सिद्धरमैया गाली देते हैं फिर मैं। तो इससे तो आपकी बात जो आप चाहते हैं कि आपको सत्ता में आना है बिना लिंगायत के, और वोक्कालिगा वोट तो BJP और जेडीएस में ही स्प्रेड है, अर्बन एरिया में वो BJP को जा रहा है।
अच्छा, जगदीश शेट्टार की बात मैं भूल जाऊँगा, उनका जिक्र आ गया जगदीश शेट्टार का।
ठीक,
जगदीश शेट्टार ने जब पार्टी से एग्जिट किया तो उन्होंने कहा कि बीएल संतोष और प्रहलाद जोशी इन लोगों की वजह से मैं पार्टी छोड़ रहा हूँ। और इस उनके इस बयान के बाद फिर कुमार स्वामी ने यह कहना शुरू कर दिया कि कुछ भी हो जाए BJP किसी लिंगायत को तो सीएम नहीं बनाएगी, इस बार वो किसी ब्राह्मण को सीएम बनाने जा रही है। प्रहलाद जोशी का नाम सुनने में आ रहा है कि ब्राह्मण के लिए चल रहा है, हालाँकि आज उनका बयान आया है, खंडन कर दिया है उन्होंने। तो ये प्रहलाद जोशी एंगल और ये सब ये क्या चल रहा है? क्यों कुमार स्वामी ऐसा प्रचार करना चाह रहे हैं कि साहब लिंगायत सीएम नहीं बनेगा, जबकि फिलहाल लिंगायत सीएम है?
पहले ही मैं मैं वही वही आ रहा हूँ कि पहले तो ये समझना पड़ेगा कि क्या लिंगायत वोटर जो कि एकदम बहुत जबरदस्त उसके अंदर नेशनलिज्म है, वो Congress और जेडीएस की तरफ में ऐसा क्या प्रोडक्ट है नेशन को लेकर के, कर्नाटका फर्स्ट को लेकर के, कि वो उनकी तरफ वोट जाएगा जगदीश शेट्टार के जाने के बावजूद। क्यों?
तो उनके पास ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं है। लेकिन BJP के पास एक नया युवा प्रोडक्ट स्टार्ट हो रहा है, जिसको अभी से कर्नाटक के लोग कर्नाटक का अमित शाह कह रहे हैं, विजेंद्र। विजेंद्रा बी एस येदियुरप्पा जी के बेटे हैं और, और उनका जबरदस्त माइक्रो मैनेजमेंट है।
बेटा।
मैं स्वयं, मैंने देखा है उस माइक्रो मैनेजमेंट को जब हमारी टीम वहां पे गई थी।
विजेंद्र के लिए तो येदियुरप्पा ने अपनी वो छोड़ दी कि भाई मैं दावेदारी वापस ले रहा हूँ, वो तो पहले से ही तय हो गया था कि आप या विजेंद्र एक चुन लो।
यही तो बात है ना सर कि अब विजेंद्र येदियुरप्पा जी को पता है चलो ठीक है मेरा टाइम खत्म हो रहा है और ये भी एक टर्म रहेंगे, लेकिन अगली बार अच्छा इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो भी विजेंद्र को मिलना मिलने मिलने में कोई डाउट नहीं है। तो ये तमाम चीजें हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप देखिए कि BJP में उस हद तक इनफाइटिंग नहीं है, जबकि इतनी टिकट कटी है, लेकिन वहां तो जबरदस्त चल रहा है डी के शिवकुमार और सिद्धरमैया के बीच में। ऐसी बारह तेरह सीट्स है जहां पे खुद डी के शिवकुमार चाहते थे कि उनके कैंडिडेट्स को टिकट मिले, लेकिन नहीं मिले। तो वहां पे सिद्धरमैया के पास जीतने का क्या फॉर्मूला है? सिर्फ जनता का ये मूड, मुझे नहीं लगता कि ये फॉर्मूला सही है, क्योंकि इस बार डी के शिवकुमार जो पूरी Congress पार्टी को फाइनेंस कर रहे हैं, उनके मन में यह है कि Congress मेजोरिटी तक ना जाए, वो मेजोरिटी से थोड़ी कम रह जाए, जेडीएस का हेल्प लेना पड़े, और तब सिद्धरमैया,
मैं फिर मैं बार्गेनिंग की पोजीशन में आऊं।
हाँ सिद्धरमैया सीएम नहीं रहेंगे और तब मैं बार्गेनिंग की पोजीशन में हूँ।
वैसे मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि अगर Congress सरकार बनाने की स्थिति में आती है किसी भी तरीके से, जो चांस लग भी रहे हैं अभी तक फिलहाल जो सर्वेज वगैरह कह रहे हैं, मुझे लगता है कि सिद्धरमैया नहीं बनेंगे इस बार, डी के शिव कुमार का नंबर है इस बार। और गांधी फैमिली के जिस तरीके से वो क्लोज हैं और भारत जोड़ो यात्रा में जिस तरीके से उन्होंने अपना सब ताकत लगाई है पूरी, मुझे लग रहा है कि डी के शिव कुमार का ही नंबर लगेगा, सिद्धरमैया का नंबर नहीं लगेगा।
लेकिन उसके लिए सर पहले सरकार बनाने के लिए वो मैजिक नंबर चाहिए जो हमारी टीम के अनुसार है।
हाँ।
देखिए हो सकता है आपका ओपिनियन पोल में भरोसा नहीं।
लेकिन क्या एक बात बताइए, ये हर आदमी कह रहा है, कल इंडियन एक्सप्रेस में एक बहुत बड़ा इंटरव्यू देवगौड़ा साहब का छपा है और बेचारे वो नब्बे साल के होने जा रहे हैं, उन, उनको भगाया जा रहा है अपने बेटे के लिए। देखिए औलाद के लिए इंसान क्या क्या करता है। तो उसमें उनसे एक सवाल पूछा, जैसे सब सभी पूछ रहे हैं कि साहब आप किंग मेकर रहेंगे, तो उन्होंने कहा कि नहीं हम तो किंग बनना चाहते हैं, किंग मेकर नहीं बनना चाहते। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि इस बार फाइटिंग फाइट जो है वो डायरेक्ट BJP और Congress में ना रह जाए, जेडीएस शायद डाउन ना चली जाए बहुत ज्यादा। पिछली बार जिस तरीके से इनका टाई अप फेल हुआ Congress के साथ, मुझे लगता है कि लोगों को शायद ये भी लग रहा होगा कि अगर जेडीएस को वोट देने का मतलब है कि हंग असेंबली की तरफ बढ़ाना स्टेट को, क्या ऐसा नहीं लगता आपको?
देखिए हमको ये पहला समझना पड़ेगा कि जेडीएस है ही कहाँ का, ओल्ड मैसूर रीजन में।
हम्म।
लेकिन ओल्ड मैसूर के किसी भी गांव में जब हम जाते हैं ना, तो वहां के ग्रामीण लोगों को जेडीएस चाहिए।
और उनको लगता है कि जेडीएस, अगर हम 25-30 सीट भी देंगे जेडीएस को तो वही किंग मेकर रहेगा, वही सीएम रहेगा। और लगातार यही बोला भी जा रहा है कुमार स्वामी जी की तरफ से कि मैं ही किंग मेकर हूं, मैं ही किंग मेकर हूं। लेकिन मैं वही कह रहा हूं कि ये जो दूसरे ओपिनियन पोल की तरफ बात कर ले, जैसे एटीएस का हो गया, प्रदीप भंडारी जी का हो गया और दो नए पोल आए हैं, ये चार ओपिनियन पोल ये कह रहे हैं कि BJP will be single largest party और बहुत क्लोज रहेगी मेजोरिटी के। हालांकि हमने कॉन्सेस होकर 101 ही दिया है, लेकिन ये मेरा मानना है कि जिस पिच पे अब नरेंद्र मोदी बैटिंग कर रहे हैं, ये आसान लग रहा है BJP की तरफ गेम धीरे धीरे शिफ्ट होता हुआ इजी लग रहा है। ऐसे में हमको दो तीन चीजों पे फोकस करना होगा सर। पहली चीज कि क्या जो कित्तूर कर्नाटक है या सेंटर कर्नाटक है, वहां पे BJP रिटेन कर जाती है। अगर वहां पे BJP रिटेन करती है और अर्बन बेंगलोर की मैं दो सीटों के नाम ले रहा हूं,
हम्म।
हालांकि वो एक उसमें से अर्बन में नहीं आता है, हालांकि अब दोनों पे वहां पे BJP के विधायक हैं, के आर पुरम और होसकोटे।
हम्म।
देखिए सर, ये मूड और टेम्पो सेट करने वाला है। वहां से बैंगलोर रीजन स्टार्ट होता है, कोलार खत्म होता है आ, मेरे ख्याल से मालूर वगैरह के आसपास चले जाए तो उसके बाद आता है, जब व्हाइट फील्ड के बाद एक्चुअली होसकोटे आता है। होसकोटे अगर आप देखें, वहां पे परंपरागत रूप से वो BJP की सीट नहीं थी, लेकिन बाईपोल में BJP जीत गई, एक आदमी चेंज करके BJP में चले गए उसकी वजह से। वही के आर पुरम में भी हुआ सर। तो अगर कृष्णराजपुरम में भी अगर BJP रिटेन कर जाती है और होसकोटे में भी, मतलब ये है कि BJP अर्बन बैंगलोर में 14 से 16 सीटें जीतेगी। अगर 14 से 16 जीतती है सर, तो मैं एक बात कह सकता हूं कि Congress के लिए चांसेस नहीं बन रहे सर, क्योंकि ओल्ड मैसूर में आपको 30 सीट कम से कम चाहिए होगा गेन करने के लिए। कोस्टल कर्नाटक में तो Congress है ही नहीं सर, वहां पे कोई नाराज हो जाए कुछ भी हो जाए, फिर भी 19 सीटें वहां पे 16 BJP जीती थी। आप समझ सकते हैं जो अंतर है वो कितना ज्यादा है सर।
अच्छा, ये कल जो BJP ने मैनिफेस्टो जारी किया, उसमें यूसीसी वाली बात कही, ये कह दिया कि हम तीन सिलेंडर फ्री देंगे बीपीएल वालों को, आधा लीटर दूध मिलेगा और ये सब बातें कही हैं।
जेडीएस नहीं है।
लेकिन अमित शाह ने कल एक बहुत बात खासतौर से कही एक रैली में, उन्होंने दो बातें कही उसमें। एक तो उन्होंने कहा कि इस ये जो चार परसेंट वाला कोटा हमने खत्म किया था, अगर Congress की सरकार आई तो ये वापिस हो जाएगा और नुकसान आप सोच लें किसका होगा। मुझे तो लगता है कि ये थोड़ा सा पोलराइजेशन की तरफ उनका इसमें थोड़ा सा हिंट दिया। और दूसरा उन्होंने कहा कि इस बार कर्नाटक में BJP अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करेगी और जो बहुमत के लिए 113 सीटें चाहिए उनसे 15 सीटें फालतू लाएगी।
देखिए, अमित शाह जी बात कर रहे हैं इस प्रकार के, तो एक तो इसको चुनावी रैली के संदर्भ में देखें तो ठीक है, लेकिन जो दूसरा पॉइंट आपने रेज किया ना, मेरा ये मानना है सर, हम्म, मनुष्य होता तो स्वार्थी है, और ये स्वार्थ मैंने जातीय संघर्ष न केवल जिया है बिहार में बल्कि देखा है।
हाँ। चार परसेंट वाला। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये दो प्रतिशत, दो प्रतिशत, चार परसेंट जो है, ये वोकालिंगा और लिंगायत, ये दो सबसे कर्नाटक की स्ट्रॉन्गेस्ट कम्युनिटी है।
हम्म।
इनको दिया है BJP ने मुसलमानों से लेके।
हम्म।
वोकालिंगा BJP का परंपरागत वोटर गांव का नहीं है, लेकिन इस तरह के बयान के बाद आप बताइए सर, उसका यूथ जिसको दिखता है अपना फ्यूचर बहुत सारे एजुकेशन से लेके, हम्म, मैं वही कह रहा हूं सर, तो वो वोट हो सकता है उसके फादर कुमार स्वामी के फैन रहे हो, लेकिन हो सकता है उनका बेटा बैलेट बॉक्स में BJP दबा के आ जाए, मतलब ईवीएम में BJP का बटन दबा के आ जाए।
हाँ, दो, दो परसेंट बहुत होता है।
ये एक बड़ा शिफ्ट है सर। और इस,
हाँ, इसे, इसे, इसे कहते हैं अंडर करंट।
हाँ, इसी अंडर करंट को समझने की आवश्यकता है। अगर ये अंडर करंट 10 से कहीं BJP को 15-16 मैसूर रीजन में दे गया सीट, तब तो BJP सर मेजोरिटी में आ सकती है।
हाँ,
और इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि जो मैंने महसूस किया ग्राउंड पे जाकर के, देखिए स्टूडियो में दिल्ली के बैठ के हम कुछ भी एनालिसिस कर सकते हैं, अनटिल अनलेस आप कर्नाटक की गर्मी में जाकर के वहां का Election का एक बार तापमान महसूस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि नहीं, ऐसा नहीं है, लोग बात कर रहे हैं और सोच रहे हैं, वो Congress की तरफ शिफ्ट नहीं है सर।
सही बात। ये दिल्ली वाली जो बात की है तो अभी पिछले साल यूपी के चुनाव में लोगों ने देखा है, दिल्ली का सारा मीडिया जो दिल्ली में बैठ के कह रहा था कि इस बार तो योगी जी नहीं आ रहे हैं, अखिलेश यादव बन रहे हैं, जब तो ये सारे सब स्वामी प्रसाद मौर्य और ये सब धर्म सिंह सैनी ये जितने मंत्री थे भागे थे BJP छोड़कर, इन्होंने मीडिया पे भरोसा कर लिया।
अगर
लेकिन वास्तव में जब अजीत अंजुम जैसे लोग ग्राउंड रिपोर्टिंग पे जा रहे थे, वो भी ये कह रहे थे कि साहब हम दस पूछते हैं तो आठ आदमी कहते हैं कि साहब लॉ एंड ऑर्डर जो सुधारा है योगी ने उसका क्रेडिट मिलने जा रहा है। तो इसे कहते हैं अंडर करंट। कुछ चीजें अंडर करंट चलती रहती हैं जो मीडिया फील नहीं कर पाता है सब चीजें।
आपको विश्वास नहीं होगा हर्ष सर, मैंने उत्तर प्रदेश Election का ओपिनियन पोल चुनाव से 4 महीने पहले दिया था, पहला ओपिनियन पोल, और तब मैंने 260 से 270 सीटें एनडीए को दी थी। एग्जिट पोल में हालांकि मैंने 270 से 290 दी थी, 273 रही है, वो भी एक्चुअली गलत नहीं हुआ।
हम्म।
ये क्यों था सर? ये लॉ एंड ऑर्डर में जहां जाता था सब कहते थे कानून व्यवस्था तो गजब की है।
तो होता क्या है, आप दिल्ली से चलते हैं ये मन बना करके कि किसान आंदोलन हुआ है, वहां पे जाट नाराज है, फलाना समुदाय, गुर्जर समुदाय नाराज है, ये है, क्योंकि आप दिल्ली से निकले हैं, आपने आंदोलन कवर किया है।
हाँ। बिल्कुल सही बात।
लेकिन आप दिल्ली से जब निकल के एक्चुअल में मेरठ में जाएंगे, मुझे याद है मेरा मित्र जो कि खबर इंडिया न्यूज चैनल चलाता है, मैंने बोला एक बार सचिन और गौरव के परिवार से मिलके आओ, देखो उनका मूड क्या कहता है, वो कहाँ या उनके आसपास के लोग कहाँ वोट कर रहे हैं। सचिन और गौरव सर मुजफ्फरनगर के दंगों में उनका ये हुआ था, देवासन हो गया था।
हाँ। हम्म।
तो जब उस परिवार का ग्राउंड रिपोर्ट आया, वहीं से यह मिथ टूटना शुरू हुआ कि अरे जो हम सोच के चल रहे वो नहीं है यूपी में। उसी प्रकार से कर्नाटक में दिल्ली के बैठे जो खान मार्केट के गैंग के पत्रकार है, वो जो सोच रहे हैं कि जीत रही है, उस सोच के पीछे लॉजिकल कुछ बहुत बड़ा, देखिए एंटी इनकम्बेंसी सिर्फ पांच साल में तभी बहुत ह्यूज हो सकती है जब कोई सरकार ने बहुत बड़ा ब्लंडर किया हो। क्या कर्नाटक BJP सरकार ने ऐसा कोई बहुत बड़ा ब्लंडर किया? एक ब्लंडर BJP के वोटर के संदर्भ में हो सकता है कि प्रवीण नेतारू की जब हत्या हो गई थी तो उल्टे प्रोटेस्टर्स पे पुलिस ने पिटवाया था, लेकिन आप देखिए, लेकिन आप देखिए उस गलती को सुधारा BJP ने।
धन्यवाद।
ठीक है, इंसाफ के लिए ये बिठा दी, जांच बिठा दी और लोगों को अरेस्ट भी किया जा रहा है। उसके अलावा प्रवीण नेत्री को बहुत के परिवार को जो है बहुत बड़ा घर भारतीय जनता पार्टी ने दिया है, सरकार ने नहीं दिया। तो वो मैसेज भी कन्वे किया है BJP ने। तो मुझे लगता है कि कोई बहुत बड़ा उलटफेर का चांस नहीं है। ये चुनाव अभी भी 2018 में ही खड़ा है जैसा 2023 है। यानी 2018 को अगर हम मान ले परिसीमन के बाद, जैसे मैंने 2008 वाला बताया कि नए परिसीमन के बाद 2018 के रिजल्ट को हम मान लें तो वही है, BJP 104, 105, Congress नीचे और जेडीएस रिजल्ट ऑलमोस्ट।
असल दिल्ली का मीडिया जो है ना, वो वो सब लोग जो है ना पुराने आंकड़े खोलकर बैठ जाते हैं और वो क्या करते हैं कि पुराने रिजल्ट्स देखने शुरू करते हैं, अट्ठारह का, तेरह का, उससे पांच साल और पुराना। तो उसमें क्या होता है कि BJP कभी अपने दम पे कर्नाटक में कुछ कर नहीं पाई, लगभग पिछले पंद्रह बीस साल से तो यही सीन चल रहा है, जब जब भी सरकारें बनी है इस तरह की लंगड़ी ही बनी है। लेकिन जो अमित शाह का बयान है वो मुझे बड़ा चौंकाने वाला लगा कि साहब हम 113 से 15 सीटें फालतू जीत रहे हैं।
लेकिन
तो वो कहने के लिए तो अमित शाह को अगर झूठी बोलना है तो वो कह सकते थे डेढ़ सौ सीटें जीत रहे हैं, यूं भी कह सकते थे वो, जैसे वो बंगाल में कहते थे कि हम 200 सीटें जीत रहे हैं, <laughs> ये भी कह सकते थे। लेकिन जो एक स्पेसिफिक फिगर दी है कि हम जो बहुमत है उससे भी 10-15 सीटें फालतू जीत रहे हैं, तो कहीं ना कहीं तो एक सेंस उन्हें भी आ रहा है। और अमित शाह का BJP में ये माना जाता है कि सबसे लास्ट में सर्वे यही कराते हैं इंटरनल, जो इनका सर्वे आता है मोदी उसी को बिलीव करते हैं।
हाँ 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 वो सबसे
हमेशा लास्ट में सर्वे इन्हीं का होता है, चाहे प्रत्याशियों के नाम फाइनल करने हो या फिर कोई लास्ट मोमेंट में इनका सर्वे आता है। तो मुझे लगता है कि कहीं BJP को थोड़ा सा सेंस भी आ रही है।
नहीं ये
और शुरू में BJP ने जो है वो अटैक थोड़ा सा करना शुरू किया था कि साहब हम अगर हम अटैक जेडीएस पे ज्यादा करेंगे तो उसका डैमेज करेंगे। लेकिन जेडीएस को और देवगौड़ा साहब के प्रति नरेंद्र मोदी ने हमेशा सम्मान मान बड़ा दिखाया है, तो उन्होंने डायरेक्ट फिर जो Congress को सामने लेना शुरू किया और फिर ये सांप वाला बयान आ गया, फिर वो विषैली विष कन्या का बयान आ गया।
वही प्रेडिक्टेड है।
कल तो जो है, कल तो खड़गे के लड़के ने भी कुछ नालायक वालायक कह दिया मोदी जी को, पता नहीं क्या कह दिया। मुझे लगता है
मैंने इसीलिए बोला ना, बहुत प्रेडिक्टेबल है Congress.
हाँ।
Congress, मैं, मेरा पता है Election एनालिसिस जब मैं करने बैठता हूँ पिछले आठ दस साल का, मेरा मानना है सर गुजरात 2018 का चुनाव जो Congress लड़ी थी, अपने जीवन का स्वर्णिम चुनाव लड़ी थी पिछले आठ साल में जो मैं देख रहा हूँ, मगर उस चुनाव,
हाँ, वो तो बिल्कुल हाइप्ड चुनाव था एकदम। हम्म हम्म।
लेकिन उस चुनाव को भी मणिशंकर अय्यर ने हरा दिया,
हाँ सही बात
नीचे आदमी बोल के। और इस चुनाव को बहुत अच्छे से जीत सकती थी Congress, लेकिन अब Congress के अध्यक्ष और उनके बेटे और जो बयान वीर है Congress के, उनको कौन रोके।
है। खड़गे खड़गे साहब जो है ना, खड़गे साहब इस दबाव में आ गए हैं कि भाई वो अध्यक्ष बने अभी नए नए और तुरंत कर्नाटक का चुनाव आ गया आ गया। और अगर कर्नाटक का चुनाव हार गए तो लोग कहेंगे साहब खड़गे साहब तुम्हारे से तो अपने क्षेत्र का चुनाव नहीं जिताया गया, जहाँ से तुम दस बार एमएलए एमपी रहे हो, वहाँ का नहीं जिता सके। तो मुझे लगता है कि इसलिए जोश में आके वो जो है नरेंद्र मोदी को कुछ का कुछ कह गए। और ये बात कर्नाटक और यूपी या इसकी नहीं कर रहा हूँ मैं, या कर गुजरात की, देश में जहाँ पे आप तमिलनाडु में तो BJP का कुछ नहीं है या आंध्र प्रदेश में तो कुछ नहीं है, वहाँ भी आप अगर मोदी को गाली दोगे तो उसका रिएक्शन आएगा, लोग बर्दाश्त नहीं करते हैं। और लोग उस, उस इस तरीके से नहीं देखते कि ये BJP के लीडर हैं या हिंदूवादी फेस हैं, कुछ नहीं, वो देखते हैं कि यार देश के प्रधानमंत्री के बारे में कम से कम ऐसा नहीं कहा जाना चाहिए।
मैंने यही एक बहुत बूढ़े आदमी का एक इंटरव्यू किया था, तो उसने बोला कि ठीक है BJP के प्रति एंटी इनकम्बेंसी ये सब बात आप कह रहे हैं, लेकिन अभी राहुल गांधी को मैच्योर होना है। तो मैंने बोला सर बावन साल के हो गए, अब कब मैच्योर होंगे? तो उन्होंने बोला कि दस कम से कम मोदी की उम्र आते आते वो शायद मैच्योर हो पाएँगे, मोदी के आगे मैच्योरिटी तो कुछ भी नहीं है। तो कर्नाटक के लोग बिल्कुल सिर्फ, ठीक है कास्ट पॉलिटिक्स वहाँ भी जबरदस्त है, लेकिन सिर्फ कास्ट लाइन पे नहीं सोचते, बहुत वहाँ पे एजुकेटेड लोग हैं जो अलग तरह की सोच रखते हैं। और मुझे अच्छा लगा कि इवन आलोचकों ने भी मोदी जी के कहा कि नहीं 2024 में वो मोदी को वोट करेंगे क्योंकि वो कंट्री को पहले रखते हैं, और कंट्री को जो पहले रखने वाले को गाली देंगे तो फिर ये रिजल्ट, मैं वही कह रहा हूँ कि Congress एकदम प्रेडिक्टेड लाइन पे बैटिंग करती है, उसके बयान भी उसको हराने के लिए काफी हैं। नरेंद्र मोदी फिर उस गेंद को लपक के फिर धुआंधार बैटिंग करते हैं, जो कि अब बैटिंग चालू हुई है।
ऐसे राहुल गांधी की मैच्योरिटी का जो है मामला, उनके मैच्योर होने के पूरे पूरे चांस तो इस समय हैं।
उनके मैच्योरिटी मैं तो मानता हूँ कि दो साल तो उन्हें जेल में रहना चाहिए और उसके बाद छह साल के लिए एक्टिव पॉलिटिक्स से बाहर रहें और फिर देखना आप आठ साल के बाद जब वो साठ साल के हो जाएँगे तब वो मैच्योर बन के निकलेंगे। ये जो Congress वाले उनके लिए भारत जोड़ो यात्रा और रीलॉन्च उन्हें करते रहते हैं, वो ऐसे नहीं होंगे। अब उनके लिए बिल्कुल सही माहौल बन गया है अगर उन्हें मैच्योर होना है। दो साल जेल काट के।
तो फिर तो फिर जेल के बाद उनको छह साल हिमालय यात्रा पे भी जाना चाहिए, क्योंकि हिमालय यात्रा को जाएँगे तभी जीवन का अनुभव होगा।
हाँ फिर उसके बाद फिर एक एक भारत जोड़ो यात्रा छह साल के लिए और निकालें, पूरे देश में घूमे, तब मुझे लगता है संभव है। अभी तो अगले इस तरीके से तो हो गए छह और दो आठ और एक नौ साल तो कम से कम राहुल गांधी को वेट करना पड़ेगा मैच्योर होने के लिए। चलिए, और कोई फैक्ट कर्नाटक के बारे में अभी अभी लास्ट प्रिडिक्शन?
सर मेरा अभी Latest प्रिडिक्शन जो है वो मैं अपने चैनल के बजाय अब आप ही के चैनल पे दे रहा हूँ। आपके दर्शकों को पता होगा और बहुत सारे मेरे दर्शकों की सात दिन के लिए मुझे कारावास दिया है यूट्यूब ने।
हाँ।
तो मेरा Latest प्रेडिक्शन ये है सर कि BJP will be single largest party, C voter will be failed miserably, लेकिन उससे बड़ा इंपॉर्टेंट मोदी फैक्टर। सर ये मोदी फैक्टर पे हमको ध्यान रखना पड़ेगा, सिर्फ इस Election के लिए नहीं सर, मैं कई Election से महसूस कर रहा हूं कि हार्डकोर BJP का वोटर एक तरफ, लेकिन एक जो सॉफ्ट इंटेलेक्चुअल पावर का वोटर है जो ऑफिस में काम करता है, बाहर काम करता है इंडिया के, वो मोदी को ज्यादा पसंद करता है और उनको लाने के लिए वो अकेले सोरस की फंडिंग से लड़ रहा है। इस फैक्ट को भी हमको ध्यान देना होगा सर। नरेंद्र मोदी बड़े कल्ट फिगर टाइप के कर्नाटक में भी, वो अगर आह्वान करेंगे कि BJP को पूर्ण बहुमत दो, मुझे गाली दे रहे हैं लोग, तो मुझे लगता है कि Congress को और ज्यादा मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा सर। जी
चलिए, धन्यवाद। और फिर एक बार कोशिश करेंगे कि मतदान से एक आध दिन पहले एक बार फिर से मोटा मोटा आकलन इसका किया जाए। Thank you अभिषेक जी, धन्यवाद आपका, नमस्कार।
जी जी बिल्कुल, धन्यवाद, नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।